हालो फ्रेंड मेरी चैनल की अनुहम के अर्टिविटी में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड आज मैं आप लोगों के लिए यह लेडिस गिलप से लेकर आई हूँ यह मैंने किरोशिया से बनाया हुआ है और इसका लुक इस तरीके से है अगर आपको मेरा चैनल यह पसंद आये मेरा वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा मेरी चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा कमेंट करके बताएगा कि आपको यह कैसा लगा यह मैंने किरोशिया से लेडिस गिलप्स बनाये हुए है आप चाहें तो अपने बेटे को बना सकते हैं हस्बेन को बना सकते हैं गिलप्स यह और यह स्कूटर या बाइक वगड़ा चलाने के लिए बहुत एजी गिलप्स हैं क्योंकि इनमें मैंने उपर की जो फिंगर है हाफ फिंगर वाले गिलप्स बनाये हैं यह यह देखिए और यह बहुत एजी बन जाते हैं और बहुत जल्दी बनने वाला गिलप्स है तो स्टार्ट करते हूं फ्रेंड यह मैंने कैसे तरिके से बनाया है गिलप्स बनाने के लिए सबसे पहले मैं 15 चैन बना लेती हूं एक नॉट लगाकर 15 चैन बना लेते हैं इस तरिके से 15 चैन बनाने के बाद यह देखिए 15 एक चैन हम एक्स्ट्रा बनाते हैं और जो 15 चैन था हमारा उसमें से हम सिंगर हाप के रोसिया करते हुए इस तरीके से हम पूरी रोप कम्प्लीट करेंगे हाप के रोसिया करते हुए यह मैंने पूरी रोप कम्प्लीट कर ली है अब हमें यह इस तरीके से बीच में जो उपर उपर जो हमारी डवल क्रोश्या करते हुए डिजाइन आता है उस बीच फली में से हमको इस तरीके से निकालना है यह देखें बीच में से ठीके ना इस तरीके से बनाने से हमारा बॉर्डर एक्दम खिचने वाला जैसा होगा और मतलब काफी सॉफ्ट बॉर्डर आएगा इस तरीके से हमारी सेकेंड रोवी कम्प्लीट होगी यह इस में से मझे इस तरीके से एक चैन करने के बाद सिंगल क्रोश्चिया यहां से बीच में से हमको यह बनानी है यह हमारे ग्लप्स का आस बॉर्डर है यह इस तरीके से हम उपर तक बनाएंगे यह हमारे बॉर्डर बन के तैयार हो गया यह देखे फेंड अब हमें एक चैन लेके फिर उसी तरीके से बनाना है यह जाओी यह हमें एक बनाएंगे तैयार है झाल झाल ये इस तरीके से खीचने वाला काफी आसानी से बॉर्डर होगा और ये हमारा बॉर्डर गिलप्स का बॉर्डर तैयार है ठीक है आप अपने हाथ के हिसाब से बनाएगा ये मेरे हाथ की कलाई में विल्कुल फेट आ रहा है ये देखिए ये देखिए मैंने अपने पहले वाले गिलप्स के नाप से बनाया है ये ये बिल्कुल ठीक नाप बैट रहा है आप अपने हाथ के हिसाब से बना सकते हैं अब मैं इसको इस तरीके से जोइंट कर लूँगी ये इस तरीके से इसको जोइंट कर लेना है और मैं अब ये उपर का बॉडर बनाना है मझे इसमें बॉडर बनाने के लिए मैं डबल किरोश्या करूँगी ये देखिए इस तरीके से हमें ये बॉडर बनाना है हर चैन में से हमें डबल किरोश्या करना है ये इस तरीके से खल्द करेसे हमें ये फिरके से झाल ये गश्या तरीके से लिए लिए टार लेग प्रोशब्ड़ करना है वे इस तरीके से लिए ठास्वारा कर लिए लिए कि यह पूरा हमें यहां तक डॉबल क्रोशिया कर लेना है बॉर्डर हम इसको एक जोएंड लगा देते हैं बीच में अब हमें उपर की डिजाइन के लिए हमें क्या करना है बॉर्ड थोड़ा लूज फंदा रखना है हमें और हमें दो तीन चार पांच और यह छे छे तो नहीं बारा फंदे हमें एक साथ लेने हैं मैंने इसमें डॉबल किये हैं फंदे आप चाहें तो तीन भी रख सकते हैं पांच रख सकते हैं पांच के फंदे आपको डॉबल हो जाएंगे आपको जैसा अच्छा लगे डिजाइन आप उस हिसाब से फ दिजाइन भी फेंट बहुत इजी है आराम से आप बना सकते हो और इसमें मैं एक दो तीन तीन फंदों का गैप करके फिर ही यह दिजाइन डालूँगी जरूर ही नहीं है कि आप इसमें छे फंदे ही डालो आप छे कर डिजाइन बनाओ मतलब आप चाहों तो आप चार कर डिजाइन भी बना सकते हो तो चार दूनी आठ फंदे हो जाएंगे आठ दूनी शोला इस तरीके से डिजाइन बनेगा इसका क्योंकि हम एक मैंसे दो बार डिजाइन बना रहे हैं यह देखें अब हम फिर तीन को गैप करेंगे तो तीन फंदों को गैप करने के बाद यह डिजाइन बना रहा है फिर से पूरी रह हमारी इसी तरीके से कंप्लीट होगी यह देखें फिर और यह हमें नौन डिजाइन बना रहा है बनानी है तीन हमारे अल्रेडी बन गई है डिजाइन अब हमें छे डिजाइन और बनानी है बनानी है तीन है यह हमें बनानी है तीन है बनानी है डिजाइन फिर से फिर प्रें बनानी है जए कर लेते हैं जोएंट करते हुए हमें इसमें बीच में से फिर उसी तरीके से डिजाइन बना दिए जैसे हमारा स्टार्डिक में हमने डिजाइन बनाई थी हमें उसी तरीके से पूरी गिलप्स पर डिजाइन बनानी है हमारी डिजाइन की सेकेंड रॉप हमारी डिजाइन की सेकंड रॉप कर दोट्रीके सेकंड रॉप हमारी तरीके सेकंड रॉप कर दोट्रीके सेकंड रॉप आप इसमें जितना लूज फंदा लेंगे ये रिजैन उतना ही उभर के आएगा देखे फ्रेंड ये इस तरीके से इसमें जितना ही ड़्से से लीघे लिए बिजया से के आएगा आप यहां से इसको गिन सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ हो साथ ही जो मैं कम्प्लीट कर रही हूं मैंने छे रोग कम्प्लीट कर ली है इसी तरीका इससे तो अब मुझे इसमें थम्स के लिए जगा रखनी है तो इसके लिए मुझे क्या करना है इस तरीके से मैं एक रोग कम्प्लीट करके मतलब गैप करके इसको गैप करूँगे मैं और डारेक्ट एक डिजाइन को गैप करके दूसरी डिजाइन में मैं इस तरीके से single crochet करके यह मेरा thumbs के design हो गया cutting हो गया thumbs के लिए ठीक है आप देख सकते हो यह देखें यह मेरी thumbs के लिए मैंने इसको gap कर दिया है अब मैं उसी तरीके से design बनाऊँगी जैसे मैंने यह इस तरीके से design thumbs के लिए छोड़ दिया है अब यहां से मैं अपना new design हाप fingers के लिए start करूंगी इस तरीके से यह देखें बहुत easy बनता है यह gloves जिन लोगों को crochet चलाना या बुनाई करना नहीं आता है वो भी आराम से इसको बना सकते है यह देखें फ्रेंड इस तरीके से अब हमें इसमें दो extra बनाने है design यह देखेंगी यह 9 यह 9 design है यह अब मैं यहाँ पर यहाँ से start 9 design बनाऊंगी और यह मेरे यहाँ पर 7 design है thumbs तक मैंने 7 design बनाए है और thumbs के ऊपर मैंने 2 extra design बनाए है half finger के लिए ठीक है तो मैं उझे आपर 2 design और बनाने है अब बनाने हैं के दीकिए है तरीके से झाल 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 पर बॉडर बनाना है जैसे मैंने इस तरीके सिया बॉडर बनाया है सेम ऐसे ही सिंगल किरोशिया से आप बाड़ा बना सकते हैं चैने डबल किरोशिया से बाड़ा बना सकते हैं तो यह मैंने इसमें इस तरीके से बाड़ा बनाया है डबल किरोशिया से एक मैंसे दो बार डबल किरोशिया लिया है और यह मेरा बाड़ा बना की तियार हुआ आप देख सकते हूं तो यह दिखें यह मैंने इसकी बाड़ा बना ली है अब मुझे इसमें इस तरीके से जॉइन करना है और हमारा गलप्स बनके तयार हो जाएगा मेरे चैनल पर पहले से ही इसका वीडियो डाला हुआ है मैंने कि मैंने किस तरीके से किरोशिया से बनाए हुआ है इसका अगर आप कहेंगे अगर आप मेरा वीडियो देखेंगे मेरे चैनल पर आप ओल्ड है तो आपको बहुत अच्छे से इसका लिंक मिल जाएगा तो मैं मैं इस तरीके से जॉइन कर लेती हूँ और यह देखें मैंने इस तरीके से इसको सीधे तरब से ही बिनना है सुरी फ्रेंट सिलना है यह इस तरीके से यह जो फंदे है इससे हमारी एकदम सीधी फली कर लोक आएगा यह देखें आई होप आप लोगं के लिए यह पसंद आया हो और समझ में भी आया हो तो प्लीज मुझे एक कमेंट करके जरूर पताएगा क्या आपको यह कैसा लगा यह इस तरीके से यहां तक मैं इसको जरूर कर लेते हूं तो हमारा गिलप्स बनके तयार है यह देखें और यह फिंगर हाफ फिंगर तक मैंने गिलप्स बनाया है यह देखें फ्रेंड इसका लोग इस तरीके से बनकर आया है आई होप आप लोग लिए पसंद आया हो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरू कीचेगा अब फिल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू